है। Rafale की शस्त्र पूजा पर सवाल देश की संस्कृति का अपमान है। हमारे यहां परंपरा है कि हम शस्त्र की पूजा करते हैं, लेकिन कांग्रेस उसका भी मजाक उड़ा रही है। क्या वाकई अपने भविष्य को लेकर कांग्रेस पार्टी गंभीर नहीं है? इस सवाल के साथ इस डिबेट को मैं ओपन करता हूं। मेरे साथ आज की इस चर्चा में डॉक्टर sambit patra हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, इनका स्वागत है। मेरे साथ इस चर्चा में Acharya Pramod Krishnam हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं और कांग्रेस के स्टार प्रचारक हैं। इन चुनावों में भी आपका भी स्वागत है, कांग्रेस के नेता। मेरे साथ इस चर्चा में ए के वाजपेयी हैं, उनका स्वागत है, मुख्य प्रवक्ता एलजेपी के, महासचिव एलजेपी के। Nishant Verma है, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं, राहुल गांधी के पुरजोर समर्थक हैं, कांग्रेस पार्टी की विचारधारा को भी समर्थन देते हैं। मेरे साथ राशिद किदवई हैं, दशकों से भारतीय राजनीति को कवर कर रहे हैं और मैं आज की डिबेट राशिद किदवई आप ही से ओपन करता हूं। राशिद भाई, आज का हमने टाइटल दिया है Rafale से राहुल तक, कांग्रेस का राहु काल, क्योंकि कांग्रेस में भीतर ही सारे सवाल खड़े करे जा रहे हैं कि अब तक हम चुनावों की हार से नहीं उभर पाए, हमारे नेता नास्तिक हैं, अब भारतीय राजनीति में आप इससे ज्यादा खराब और क्या कर सकते हैं?
अमीश देखिए, समस्या ये है कि अब मन, आ, salman khurshid जो हैं, जो एक देश के विदेश मंत्री भी रहे हुए हैं, वो अब मणिशंकर अय्यर की जगह लेना चाह रहे हैं। सबको पता है चुनाव मध्य प्रदेश, Haryana और Maharashtra में हो रहे हैं।
जी
कांग्रेस की हालत अच्छी है या ख़राब है ये बात सबको पता है, लेकिन इस समय उनका जैसा एक समझदार आदमी ऐसी बात उठाने का, राहुल गांधी को पार्टी का अध्यक्ष छोड़े हुए चला गया, काफ़ी समय हो गया।
वो तो कह रहे हैं बहुत खराब है हालत।
ये इस समय ये टाइमिंग जो उनकी है ये एक प्रश्न चिन्ह उठाती है।
जी जी
क्या salman khurshid Congress के बाहर अपना भविष्य देख रहे हैं? अगर भविष्य देख रहे हैं तो जाएं, बहुत से लोगों ने कांग्रेस पार्टी छोड़ी है, लेकिन ऐसे समय में जब कांग्रेस एक मुश्किल दौर से गुजर रही है, मुझे लगता है व्यवहारिक रूप से उनका ये बयान जो है वो आ, सही।
जी जी ज्योतिरादित्य सिंधिया, संजय निरुपम, ये सब कांग्रेस के बाहर अपना भविष्य देख रहे हैं, क्योंकि ये लाइन बड़ी लंबी है, ये लाइन बड़ी लंबी है, इस लाइन पर मैं आऊंगा तो ये पूरा डिबेट एक घंटे का निकल जाएगा, तो हमारे पास समय आ, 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 सीमित है और हम ऑब्जेक्टिवली इस बहस को आ, करना चाहते हैं। Nishant Verma, मैं आपके पास आता हूं, क्या आपको लगता है कांग्रेस कंफ्यूज है राहुल से लेकर Rafale तक? रहा आप लोगों ने बोला Rafale में चौकीदार चोर है, लेकिन नतीजा क्या आया? अब आप नारियल भी लेकर आ गए हैं, नींबू भी लेकर आ गए हैं।
देखिए, अब तो ये रिवाज है, हम भी समझते हैं, थोड़ा टोटका कर ले, नज़र किसी को लगे ना लगे। राहुल पे डिस्कशन हो रहा है। संबित भाई, ये आपके लिए है, आपके लिए इसलिए है कि आपको कहीं वो ना लगे, है, नज़र ना लगे, आप अपना नींबू और हाँ हाँ, तो नारियल और नींबू जरा
यहाँ आइए, यहाँ आइए, इधर से आइए। मैं देखिए, नारियल बहुत शुद्ध और प्योर माना जाता है, हमारे यहाँ बहुत ही इसका संस्कार होता है, मैं नमन करके ग्रहण करता हूँ, कोई बात नहीं।
जी
आप मजाक कर रहे हैं, मैं
टोटके का नमन कर लीजिए,
जी जी जी
इसको बहुत ही धर्म के हिसाब से ग्रहण कर
टोटके का नमन कर लीजिए।
सर, वैसे
हाँ तो मैं दे रहा हूं
रहा हूं, कोई बात
अगर इस जी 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 फिर वैसे इस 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 समय ये टोटका और ये नारियल की जरूरत कांग्रेस को बहुत है।
ना आपको टोटके का। देखिए, टोटका और नारियल की जरूरत कांग्रेस को हो ना हो, भारतीय जनता पार्टी को बहुत जरूरत है।
नहीं नहीं, बड़े बहुत ज्यादा आवश्यकता है, लेकिन आप आप, आप अपना जितना बचा कुचा शौर्य है वो भी बीजेपी को देना चाहते हैं, ये आपकी मर्जी है।
उसका मैं कारण बता दूं आपको, उसका मैं कारण बता दूं। हाँ देखिए, क्योंकि उनको नजर ना लगे, क्योंकि उनको नजर बहुत बुरी लग चुकी है, क्योंकि आज की तारीख में पूजा अर्चना के नाम पे टोटका करके देश भर को गुमराह करना, कोई इनसे सीख ले, कोई इनसे सीख ले।
कोई मुझे बताए शस्त्र पूजा कैसे होती है? क्या हम कल पैदा हुए थे? पूरा हिंदुस्तान, पूरा भारत जानता है हजारों सालों से शस्त्र पूजा यहां होती आई है।
आप
ये वहां पे बिना गंगा जल, बिना किसी शमसी के पत्तों और वहां जाकर के बिना किसी चीज के ये वहां जाकर के शस्त्र पूजा कर रहे थे या ये नौटंकी कर रहे थे? अच्छा नहीं लगेगा सुनना, लेकिन हकीकत यही है। शस्त्र पूजा तेजस जब तेजस जब अडॉप्ट किया गया, भारत में बना, भारत में बना तेजस जब 2016 में इन्हीं की सरकार में जब भारतीय वायुसेना ने अडॉप्ट किया था तब भी शस्त्र पूजा हुई थी, किसी ने सवाल नहीं किया।
आपकी आ, आपकी आपकी नहीं नहीं निशांत निशांत मेरा सवाल निशांत निशांत आपकी ऑब्जेक्शन एक sir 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 Congress के इकलौते संत भी हमारे साथ यहाँ बैठे हुए हैं, मैं उनका भी रुख करूंगा। जी जी मैं मैं एक सेकंड sambit, मैं आपको पूरा मौका दूंगा, लेकिन आपका ऑब्जेक्शन Rafale की शस्त्र पूजा को लेकर है या salman khurshid के बयान को लेकर है?
salman khurshid का बयान अगर आप भाजपा के प्रिज्म से देखते हैं तो सवाल बनेगा।
जी नहीं, मैं तो salman khurshid का बयान salman khurshid के प्रिज्म से देखता हूं।
मैं आपका मतलब आपसे नहीं कह रहा हूं, मैं एक जनरल बात कहता हूं, जैसे नॉर्मल कहा जाता है कि अगर कोई भाजपा के प्रिज्म से देखेगा तो ऐसा लगेगा कि salman khurshid ने पता नहीं क्या बात कह दी, लेकिन अगर उसको एक हिंदुस्तानी भारतीय डेमोक्रेटिक तरीके से देखेगा तो उनको अपनी बात रखने का अधिकार है।
जी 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 ठीक है ठीक है, मैं मैं ये जानना चाह रहा था, ये आप अभी आप Rafale पे रखना चाहते हैं। देखिए मुझे समझ नहीं आ रहा, ये बहस में बहस का टॉपिक है राहुल से Rafale तक कांग्रेस का राहु काल, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये फिलहाल जो कालखंड है ये कांग्रेस यहीं रोकना चाहती है।
देखिए, बर्बाद गुलिस्तां करने को एक ही उल्लू काफी था, हर साख पे उल्लू बैठे हैं, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। ये, ये, ये सर मैं आपके बीच में नहीं, ये बहुत, ये बहुत फेमस एक शेर है, मैं किसी के लिए नहीं अर्ज कर रहा हूँ, यूं ही मन में आया तो मैं कर दिया।
बंगारू लक्ष्मण की बात कर रहे हैं, बोल भी नहीं सकते।
देखिए कितना आश्चर्य का विषय है, हम डिबेट क्या कर रहे हैं कि salman khurshid ने क्या कहा, अभी राशिद भाई ने कहा कि वो मणिशंकर बनना चाहते हैं। कितने मणिशंकर, हर साख पे मणिशंकर बैठा है। आप शशि थरूर को देखिए, वो मणिशंकर बनने के लिए फड़फड़ा रहे हैं, हिंदू आतंकवाद, हिंदू पाकिस्तान। आप संजय निरुपम को देखिए, वो मणिशंकर अय्यर बनने के लिए फड़फड़ा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि सोनिया गांधी के गुट और राहुल गांधी के गुट में युद्ध हो रहा है, कौन सा गुट जीतेगा। और वो खुद ही अभी खड़गे जी को कह रहे हैं ये तो नास्तिक है, ये क्या जानता है। और, और अशोक तंवर को देखिए, वो भी मणिशंकर अय्यर बनने के लिए उन्होंने चार पेज की चिट्ठी लिख दी, पांच करोड़ में टिकट बच, बच रहा है, ये फलाना डिकरा।
कांग्रेस पार्टी में दलाली हो रही है।
तो ये, ये तो सारे लोग मणिशंकर, sir sir sir
दस दस करोड़ में ये टिकट
ए,
sir
बेच रहे हैं,
ए, एक सेकंड एक सेकंड, नहीं ये बड़ा
sir एक सेकंड, एक सेकंड, तो ये अगर सर,
ये रहा
गंभीर आरोप है किसी पर।
सर मुझे, मैं, मैं
संगीन आरोप, मैं साबित कर दूंगा,
नहीं ये
सर एक सेकंड, आप
साबित कर दूंगा, आपको
ना,
करिएगा साबित,
भेज रहा हूं,
फिर कोर्ट में साबित करिए, सब कुछ
मैं, मैं बीच में, मैं, मैं, मैं,
बिल्कुल।
फायदा होगा आपको। एक सेकंड, एक चालीस सेकंड सेकंड सब बोल ले, फिर आचार्य जी और फिर आप बोलिएगा।
मैं बीच में नहीं, आराम से। देखिए, देखिए, ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग नहीं है ना, ये हमारे एजेंट तो नहीं है, ये आरएसएस के शाखा में तो नहीं गए थे, ये salman khurshid इत्यादि। खुद ये अगर बोल रहे हैं कि राहुल गांधी हमें छोड़ के चले गए, he has walked out, और और सोनिया गांधी एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट है। आज कांग्रेस नेता विहीन है, आज कांग्रेस नीति विहीन है, आज कांग्रेस नेतृत्व विहीन है, आज कांग्रेस नियत विहीन है, कोई नियत नहीं है ऐसी पार्टी क्या।
जी
और देखिए कोई भी चुनाव अभी दो, अभी एक महीने के अंदर चुनाव है, इन्होंने मुझे मजाक में नारियल भी दिया।
ये तो पर Rafale की पूजा पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। जी
देखिए हमारे हिंदू कल्चर में किसी के घर आप जाइए तो आप नारी, सर मैं आपके बीच प्लीज अमीश भाई, अमीश भाई एक सेकंड, मैं एक छोटा सा विषय रखे अपना सर, ए सर मैं बिल्कुल चिल्लाना नहीं चाहता, अमीश भाई आप कंट्रोल करिए।
मजाक में आप वहां जाके, वहां आप जाके मजाक कर सकते हैं, यहां हम आपके साथ नहीं कर सकते। इतना ही तो था वहां पे, ज्यादा क्या था? आप पे ओम लिखूं?
अमीश भाई मैं एक फहरिस्त पढ़ूंगा, नहीं नहीं एक
नहीं, आप ओम का कैसे, एक सेकंड sambit patra,
हाँ,
सेकंड, एक सेकंड, एक
आप ओम का कैसे मजाक उड़ा रहे हैं?
यही बाकी रह गया ना,
आप पे
एक सेकंड,
ये बाइक
ओम लिख दूं मैं?
कोई कोई कोई
आप ओम पे आप ओम का कैसे मजाक उड़ा सकते हैं?
बाकी रह गया। इनको इनको नारियल लगाना था, नारियल लगा दिया, नींबू रखने थे नींबू दे दिए, अब खाली ओम लिखना बाकी है।
चलिए सुनिए, एक सेकेंड, एक सेकेंड,
ठीक है, let Sambit reply on this ना।
चिल्ला के नहीं। देखिए मैं आपको एक फहरिस्त पढ़ूंगा, ये वॉर क्राइज है इंडिया के आर्मी की। बिहार रेजिमेंट जय बजरंग बली, डोगरा रेजिमेंट ज्वाला माता की जय, गढ़वाल रेजिमेंट बद्री विशाल की जय, ग्वारखा रेजिमेंट आयो गोरखाली, ग्यारह गोरखा राइफल्स जय महाकाली, द ग्रेनेडियर्स सवादा शक्तिशाली, जम्मू और कश्मीर लाइट इन्फेंट्री भारत माता की जय, जम्मू कश्मीर राइफल्स दुर्गा माता की जय, जाट रेजिमेंट जाट बलवान जय भगवान, कुमाऊं रेजिमेंट कालिका माता की जय, बजरंग बली की जय, दादा किशन की जय, जय दुर्गे नागा, लद्दाख स्काउट्स भारत माता की जय, मद्रास रेजिमेंट वीरा मद्रासी आदि कोलू आदि कोलू, मराठा रेजिमेंट हर हर महादेव छत्रपति शिवाजी की जय, पंजाब रेजिमेंट बोले सोनिहाल सत श्री अकाल बोल ज्वाला मां की जय, राजपूत रेजिमेंट बोल बजरंग बली की जय, राजपूताना रेजिमेंट राजा रामचंद्र की जय, सिख लाइट इन्फेंट्री बोले सो निहाल सत श्री अकाल, सिख रेजिमेंट बोले सो निहाल सत श्री अकाल।
विकिपीडिया से ले आए।
ये सब कम्युनल है। इंडिया की आर्मी कम्युनल है क्या? मैं बोलता हूं हर हर महादेव इंडिया की आर्मी के लिए करोड़ों वर्षों से जब से हिंदुस्तान पैदा हुआ है हर हर महादेव का नारा लगता है।
ये कहां सवाल उठाया किसी ने? ये सवाल किसने उठाया?
ओमकार पे ये मजाक बनाते हैं कि मेरे माथे पे ओम लिख देंगे।
ये सवाल किसने उठाया? ये सवाल किसी ने उठाया ही नहीं है।
ये जनेऊधारी ब्राह्मण, ये चिल्लाओ मत, चिल्लाओ मत, सुनो सुनो, चिल्लाना बंद करो।
सवाल सिर्फ इतना है, सवाल सिर्फ इतना नहीं, आप ये जो इतनी लंबी फेहरिस्त बता रहे ये सबको पहले से पता है, ये कोई 2014 से नहीं है, ये उसके पहले से।
इनके माथे पे नारियल फोड़ो तब जाके बुद्धि जागेगी। हे शिवजी, इनके माथे पे नारियल फोड़ने की जरूरत पड़ गई है।
सवाल ये उठता है कि आप जब पूजा नहीं करते, पूजा करने में भी कोई सवाल नहीं उठाता है, लेकिन आप जब ये नौटंकी करेंगे तो सवाल उठेगा।
इनके माथे पे नारियल फोड़ेंगे और और इनके मुंह पे ये ये नींबू निचोड़ेंगे तब विटामिन सी मिलेगा, बुद्धि काम करेगी।
अरे वहां वहां वहां
इनकी बुद्धि घास चरने गई हुई है,
देखा
ओवैसी कह रहे हैं कि विटामिन सी डी
इनकी बुद्धि घास चरने गई हुई है।
देखा, इन्हें ये नहीं समझ में आता कि ये कोई कल से
ई किसी का इंजेक्शन दे दो। एक सेकंड, एक सेकंड,
माथे पे नारियल फोड़ दीजिए जरा इनके।
नहीं शुरू किया है, ये कल से नहीं शुरू किया है, ये जब से देश आजाद हुआ तब से, उससे पहले।
एक सेकंड। अब आचा, अब आचार्य जी के पास चले जाऊं मैं तो फिर कहा है आप हल्ला काट रहे हैं भाई?
तो भाई वो पूजा करे ना पूरी, पूजा करे पूरी।
नहीं कहा आप कह रहे हैं गंगा जल होना चाहिए था फ्रांस के अंदर, कमाल की बात करते हैं आप।
एक एक फेरे से शादी होती है, एक फेरे से शादी होती है तो खाली नारियल नींबू से पूजा हो गई।
आप क्या बात कर रहे हैं, आपको खुद समझ में नहीं आ रहा
क्यों? आज मैं सही बात कर रहा हूं और आपको मुझसे क्या बात कर रहे हैं? एक फेरे से शादी करा के बोलते शादी हो गई। अरे नींबू और नारियल से, नींबू और नारियल से आप शस्त्र पूजा खाली कैसे कर सकते हैं?
राफेल की शादी थोड़ी हुई है।
पूरी करिए, पूरी करिए।
सर। वाकई वाकई आप लोगों पे राहु काल आया हुआ है, आपको खुद ही नहीं पता क्या कह रहे हैं आप।
राहु काल आए चाहे केतु काल आए, उससे कोई मतलब नहीं है।
आप
आपको शस्त्र पूजा कैसे करनी चाहिए ये पता है,
नहीं, ये शस्त्र पूजा की क्लास ले रहे हैं आप कि बीजेपी की क्लास ले रहे हैं?
तो शस्त्र पूजा की बात मत करिए। ये मत कहिए कि शस्त्र पूजा किया, ये कहिए जो दुकान पे टोटका होता है कि ताकि दरिद्रा को लक्ष्मी की बहन को भगा के रखा जाए, वो किया, बताइए उनको।
निशांत
चलिए ठीक, बहुत बढ़िया, बैठ जाइए।
ठीक है, तो मतलब आपको
ये इनसे इनसे हिंदू हिंदू हिंदुइज्म सीखेंगे अब।
ये आप नारियल इनके सर पे फोड़ेंगे कि नहीं अमीश जी?
एक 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 आपने आपने आप आप आपने एक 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 बिल्कुल आप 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 आपने देखिए, अब आप नास्तिक है तो मुझे नहीं पता, आपने कभी नई गाड़ी खरीदी होगी?
दरिद्रा को भगाने के लिए जो लक्ष्मी की बहन होती है उसके लिए नींबू मिर्ची किया जाता है, ये किया इन्होंने। अगर मैं नास्तिक हूं चाहे ना हूं, ये बात गलत नहीं है, ये बात गलत नहीं है, मेरा प्रोगेटिव नहीं है, ये हिंदुइज्म है, ये हिंदुइज्म है।
एक सेकंड निशांत भाई, निशांत निशांत भाई, ये आपका आपका प्रोगेटिव है। मैं आपने कभी जीवन में नई गाड़ी खरीदी होगी? मैं बड़ी सरल भाषा में बोल रहा हूं। नहीं, आपने कभी जीवन में नई गाड़ी खरीदी थी कि नहीं खरीदी थी?
नई गाड़ी भी खरीदी, नया घर भी खरीदा, तो भाई साहब आप वाहन लेके आ रहे कि शस्त्र लेके आ रहे?
नहीं, मैं सवाल पूछ रहा हूं, आपने कोई गाड़ी खरीदी होगी तो मंदिर लेके गए होंगे ना, वो टोटका था क्या? विश्वास होता है वो, विश्वास होता है वो, विश्वास होता है वो।
तो फिर वाहन में गार्लैंड किया जाता है, वाहन को गार्लैंडिंग किया जाता है, माला पहनाई जाती, क्यों नहीं पहनाई?
आप इनको पहले गार्लैंड करो तो
आप बता समझ नहीं रहे मेरी बात को,
जी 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 जी, वहां फूल भी चढ़
भगवान, ये
आप गलत
रहे थे, मैं शॉर्ट दिखा।
क्या हो रहा है?
बात पे जा रहे।